प्यारे बच्चों, सुप्रभात। आज हम कक्षा सात, विषय हिंदी, पाठ तीन का गहन अध्ययन करेंगे। पाठ तीन के himalay ki betiya हैं, इसके लेखक हैं नागार्जुन। इस पाठ को पढ़ते समय हमें कुछ कठिन शब्दों का अनुभव होगा, जिनको सरल बनाने के लिए हम कठिन शब्दों का पठन पाठन करेंगे। उल्लास, संभ्रांत, श्रद्धा, कौतूहल, विराट प्रेम, अतृप्त, मुद्रित, अद्भुत, गंभीर। himalay ki betiya पाठ तीन। नागार्जुन द्वारा लिखित ये पाठ में नागार्जुन ने हिमालय से निकलने वाली नदियों के बारे में बताया है। हिमालय की शिराओं से निकलती हुई वे कैसे अपना रूप परिवर्तित करती हैं, यही लेखक ने दर्शाया है। लेखक की भावना नदियों के प्रति कैसी है। लेखक जब दूर से हिमालय की गोद से निकलने वाली नदियों को देखता था तो उसे बहुत सुंदर प्रतीत होती थी। उनका एकदम गंभीर, शांत और अपने आप में मस्त दिखाई देना एक स्वरूप दिखाई देता था। विशिष्ट महिला की बात ही दिखती थी। लेखक के मन में उनके प्रति बहुत आदर और श्रद्धा का भाव था। जब वह उनमें डुबकियाँ लगाता तो ऐसा प्रतीत होता था जैसे वह अपनी माँ, दादी, मौसी या मम्मी की गोद में खेल रहा हो। अर्थात नदियों के साथ लेखक का आत्मीयता की भावना जुड़ी थी। नदियों की सुंदरता से प्रभावित होकर लेखक ने क्या कहा है, देखिए। बहुत वर्षों से लेखक नदियों को काफ़ी दूर से देखता रहा, लेकिन एक बार वह हिमालय की काफ़ी चढ़ाई पर चढ़ा तो उसे नदियों का बदला हुआ आकर्षण स्वरूप दिखाई देखने को मिला। उसे बहुत हैरानी थी। पर्वतों के मध्य तो गंगा, यमुना, सतलज कितनी दुबली पतली नदियाँ दिखती हैं, लेकिन समतल धरातल पर पहुँचते पहुँचते वे विशाल रूप में बदल जाती हैं। इनका उछलना कूदना, इनका उछलना कूदना, खिलखिलाना, भाव भंगिमाएं बनाना और उल्लास सब समाप्त हो जाता है। अर्थात जब नदियाँ पहाड़ों से निकलती हैं तो जल की धाराओं के रूप में तेजी से बहकर व खूब शोर करके अनेक स्वरूप बदलकर उत्साह से परिपूर्ण आगे बढ़ती हैं। ये बिल्कुल अल्लड़ बाला की भांति प्रतीत होती हैं, लेकिन मैदानों में आते ही विशाल और शांत रूप में बहने लगती हैं। लेखक को लगता है कि कोई सुंदर कन्या या कली भी इतना आकर्षित नहीं करती जितना ये himalay ki betiya करती हैं। नदियों का लक्ष्य। अब देखिए, लेखक नागार्जुन ने नदियों के लक्ष्य के बारे में कहा गया है। लेखक को यह समझ नहीं आता कि निरंतर शांत स्वरूप में आगे बढ़ने बढ़ती नदियों का लक्ष्य क्या है, ये किससे मिलने की चाह में आगे की ओर बढ़ती जा रही है। अपार प्रेम करने वाले पिता हिमालय को छोड़कर ये किसका प्रेम पाना चाहती हैं। जिस प्रकार बेटियाँ ससुराल जाने के समय मायके की हर चीज़ जिसे वे प्रेम करती हैं खुशी खुशी छोड़ जाती हैं, उसी प्रकार ये himalay ki betiya भी बर्फ से ढकी पहाड़ियाँ, पौधों से भरपूर घाटियाँ, गहरी गुफाएँ, हरी भरी घाटियाँ सब कुछ छोड़कर समुद्र की ओर बढ़ जाती हैं। कुछ आगे बढ़कर देवदार, चीड़, सरोर, चिनार, सफ़ेदा, कैल आदि के जंगलों में जाकर उन्हें अवश्य अपने बचपन की याद आती होगी। जैसे घर का बड़ा बूढ़ा अपनी संतान की फ़िक्र करता है, उसी तरह हिमालय भी अपनी बेटियों के लिए चिंतित रहता होगा। नदियों के चले जाने के बाद पूरे उत्तर में निस्तब्धता छा जाती है। निस्तब्धता यानी शांति छा जाती है। सिंधु और ब्रह्मपुत्र। सिंधु और ब्रह्मपुत्र दो ऐसी महानदियाँ हैं जो हिमालय के हृदय से बर्फ़ से, हिमालय की बर्फ़ से पिघलती हुई बूंदों से अपना अस्तित्व पाती हैं और निरंतर समुद्र की ओर प्रवाहित होती हैं। इन्हें महानद भी कहा जाता है, लेकिन इनको देखकर लेखक की आँखों के सामने हिमालय की अन्य पुत्रियों अर्थात छोटी, बड़ी सभी नदियाँ जैसे रावी, सतलज, व्यास, चनाब, झेलम, कपिशा, काबुल, गंगा, यमुना, सरयू, गंडक, कोसी आदि का सुंदर स्वरूप भी लेखक के सामने छाने लगता है। अब नेक्स्ट इसमें आता है हिमालय और समुद्र से नदियों का रिश्ता। लेखक को बूढ़ा हिमालय इन नदियों का पिता मालूम होता है। जिस प्रकार छोटे बच्चे माता पिता से कोई शर्म नहीं करते, उसे लगता है वैसे ही इन नदियों ने भी अपना रंग नंग धड़ंग बचपन हिमालय रूपी माता पिता की गोद में बिताया है और फिर बड़ा स्वरूप पाते पाते ये चल पड़ती हैं सागर के पास। ऐसा सोचते ही लेखक को सा, लेखक सागर को दामाद और हिमालय को ससुर लगता है, यानी हिमालय ने अपनी बेटियाँ सागर के हाथों में सौंपी हों। अब यहाँ पे कालिदास का एक प्रसंग है। नदियों को देखकर लेखक को यह भी याद आता है कि एक बार कालिदास के विरही यक्ष ने मेघदूत अर्थात बादल से कहा था कि तुम वेत्रवती नदी को प्रेम का संदेश अवश्य देना, वह तुम्हें प्रेम करती हैं और तुम्हें पाकर अवश्य प्रसन्न होंगी। लेखक को लगता है कि महाकवि को नदियों का जीवंत और सजीव रूप पसंद था। वास्तव में पहाड़ों से निकलती नदियाँ व समतल धरातल पर बहती नदियों को, को जो भी देखेगा वह दोनों में अत्यधिक अंतर पाएगा, क्योंकि पहाड़ों पर बहने वाली नदियाँ तो अल्हड़ बच्चियों के रूप में दिखाई देती हैं। वे मैदान में बहती नदियाँ अपने आप में मस्त नवयौवना के रूप में सभी को आकर्षित करती हैं। नदियों के विभिन्न स्वरूप। नदियों के विभिन्न स्वरूप काका कालेलकर ने नदियों को लोकमाता का रूप दिया है, क्योंकि ये सर्वस्व कल्याण करती हैं। कुछ कवियों ने इन्हें प्रेयसी अर्थात प्रेमिका माना है और कितने ही कवियों ने इन्हें बहन का रिश्ता भी दिया है। एक बार लेखक स्वयं मन से बहुत उचाट था, यानी उसका मन नहीं लग रहा था और वो थका हुआ था, तो तिब्बत में सतलज के किनारे जाकर बैठा। पाँव पानी में लटका दिए तो थोड़ी देर बाद उसका तन और मन दोनों ताज़ा प्रतीत होने लगा और लेखक कह उठा कि सतलज बहन तुम्हारी जय हो, तुम्हारा स्वरूप बहुत प्रिय है, तुमसे तो हृदय प्रसन्न हो, सारी खुमारी अर्थात आलस्य दूर हो गया। वह उन पर बलिहारी जाता है। तुम पुत्री हो और हिमालय तुम्हारा पिता है। पिता हिमालय चुपचाप रहकर भी तुम्हारे लिए चिंतित है। प्रकृति तो नर्तकी के समान है। इसी प्रकृति के प्रांगण में, प्रांगण यानी कि आँगन, इसी प्रकृति के प्रांगण में हिमालय अपनी अद्भुत और अनुपम छटा बिखेर रहा है। सतलज बहन तुम्हारी जय हो। ऐसा नागार्जुन ने himalay ki beti पाठ में कहा है। अब हम इसके शब्दार्थों का अध्ययन करेंगे। गंभीर, गहरा या शांत, भावभंगी, विभिन्न स्वरूप, उल्लास, खुशी, आकर्षण, अपनी ओर खींचने वाला, लोकमाता, कल्याणकारी, अनुपम, जिसकी उपमा ना दी जा सके। धन्यवाद।